Welcome to all viewers. आज का जो ये ट्यूटोरियल है, ये जीमेल account में जो अपना नाम डालते हैं उसको चेंज कैसे करते हैं, ठीक है। उसके लिए सबसे पहले अपन अपने जो मोबाइल में जीमेल का जो ऐप होता है, जीमेल का ऐप आप देख रहे हैं ना, जीमेल का ऐप जो होता है, ये वाला जो ऐप है, इसमें जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले इस ऐप में जाएंगे, इसको ओपन कर लेना है। ओपन किया तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा एक साइन जो आपके ईमेल का होगा, ठीक है, ये वाला। तो इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो आएगा manage your Google account, manage your Google account, okay. इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें आएगा home, personal info, data, personalise. तो इसमें कहीं नहीं जाना, आपको जाना है सीधे पर्सनल इन्फो में, ठीक है। पर्सनल इन्फो पे क्लिक कर देना है। जैसे पर्सनल इन्फो पे क्लिक करेंगे वहाँ पे आ जाएगा नेम, ओके। तो नेम जब आएगा तो आप उस नाम को, ये जो है इसको आप कर सकते हैं चेंज, ओके। कैसे चेंज करना है वो भी अभी आपको बताता हूँ। करेंगे सिलेक्ट और थोड़ा सा टाइम लिया जाएगा इसके द्वारा। अब इसमें आएगा first name and last name. अगर आप यहाँ पे अपना नाम लिख लेते हैं, जो भी आ, नाम आपके बच्चे का, आप उसका फर्स्ट नेम और आपका लास्ट नेम जो सर नेम है आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखेंगे, इसको रिमूव किया, जैसे मैंने जो पहले लिखा उसको रिमूव कर दिया और यहाँ पे नाम लिख दिया, ठीक है। और यहाँ पे मैं दूसरा नाम लिख दूंगा और उसके बाद क्या करना है, सेव कर देना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ R A V I Ravi और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ J A N G I R, okay. तो मैं इसको करता हूँ सेव, ठीक है। अब ये हो गया, ये हो गया सेव। हाँ, तो आप देख रहे हैं ये सेव हो चुका है। अब इसको कैंसिल कर देंगे और चले जाएंगे पीछे और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह नाम आ गया है, ठीक है, मेरा नाम आ गया है। तो इस प्रकार अपन चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये I think ये सबके लिए हेल्पफुल रहेगा। इस प्रकार अपने बच्चे का नाम लिख लीजिए जिससे कि टीचर्स को प्रॉब्लम नहीं हो और आपके बच्चे को भी प्रॉब्लम नहीं हो। ओके, thank you. अगर आपको वीडियो ये समझ में आए, अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें प्लीज़।